हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, ये अस्तर का कपड़ा है। कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेंगे और कपड़े के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है। यहाँ पर देखिए, टोटल लेंथ लेनी है तो टोटल लेंथ रखेंगे पाँच इंच की। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, साढ़े सात इंच पे मैंने आर्म होल लिया है। आप अपने साइज़ के हिसाब से लीजिएगा। ढाई इंच पर मैंने इसे डाउन किया है टू पॉइंट फाइव इंच पर और इस तरह से स्लीव्स का शेप दे दिया है। नीचे बॉटम का जो भी मेजरमेंट होता है उसका हाफ लीजिएगा और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा बढ़ा करके मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर देखिए, दोनों तरफ से मैंने मार्जिन का ऐड कर दिया है। लाइन ड्रॉ करके इसे मिला दिया है और अब हमने स्लीव्स का पैटर्न यहाँ पर कट कर लेना है। तो सिंपल स्लीव्स का पैटर्न यहाँ पर कटिंग करेंगे इस तरह से। अब ना यहाँ पर देखिए, इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लेना है। तो ये मेरा मेन फैब्रिक है। कटिंग करने के बाद अब हमने डिज़ाइन की मार्किंग यहाँ पर करनी है। तो यहाँ से देखिए, मैं मार्क कर रही हूँ सवा एक इंच पे। सवा एक से डेढ़ इंच आप विड्थ में ले सकते हैं और ऊपर से मार्किंग इस तरह से हमें करनी है, एक से सवा एक इंच का ऊपर की तरफ गेप छोड़ते हुए आर्म होल्स तरफ, और नीचे से हमें इसे थोड़ा सा राउंड शेप दे देना है इस तरह से। मार्किंग कर लेने के बाद देखिए, पैटर्न हमने इस तरह से यहाँ पर मार्क करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। नीचे से गोल शेप देते हुए इस पैटर्न को कटिंग कर लेना है। इस पैटर्न को हम साइड में रख लेंगे और अब इस पैटर्न को स्टिच करेंगे। स्टिचिंग करने के लिए सबसे पहले देखिए, मेन फैब्रिक को नीचे की तरफ सीधा करके रखना है और इसके ऊपर रखेंगे अस्तर का कपड़ा। अच्छे से इसे बराबर करते हुए रख लेना है और दोनों तरफ पिंस लगा देनी है ताकि स्टिचिंग करते समय कपड़ा इधर उधर ना हो। और अब हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है। मशीन का जो फुट होता है उसका एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छी तरीके से फिनिशिंग के साथ देखिए यहाँ पर सिलाई लगानी है। पूरे पैटर्न के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए, सिलाई लगा करके मैंने इसे पूरा कर लिया है। ऊपर और नीचे की तरफ हमने इस तरह से फैब्रिक को कट कर लेना है। छोटे-छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे और अब इसे पलट करके सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद देखिए, एक सिलाई हमें अस्तर वाले कपड़े पर लगा लेनी है। नीचे से मार्जिन को भी अस्तर वाली तरफ ही रखेंगे और इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे।
ये देखिए, ये सिलाई लगा करके मैंने इसे पूरा कर लिया है और अब इसे पलट करके इस तरह से सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अब देखिए एक सिलाई हमें ऊपर से फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। यहाँ पर ऊपर की तरफ एक सिलाई फिनिशिंग के साथ लगा लेंगे। ये सिलाई लगाने के बाद देखिए एक सिलाई हमने बाहर की तरफ से भी लगा लेनी है। कपड़े को हाथों से फिनिशिंग करते जाना है और इस तरह से सिलाई लगाते जाना है। सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। फैब्रिक को मैंने देखिए यहाँ पर कटिंग कर दिया है और अब हमें यहाँ पर पाइपिंग बनाकर लगानी है। तो क्रॉस पट्टी ली है मैंने पाइपिंग के लिए और इसे एक तरफ से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरह से पट्टी को फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे यहाँ पर। सिलाई लगाने के बाद देखिए अब हमें यहाँ पर इस तरह से पट्टी को नीचे की तरफ रखना है और पैटर्न को ऊपर की तरफ रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। पाइपिंग के कॉर्नर पे सिलाई लगानी है। देखिए इस तरह से पूरे पैटर्न के ऊपर इस पट्टी को अटैच कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर पट्टी अटैच कर दी है। अब इस पट्टी को आपको अंदर की तरफ फोल्ड करना है पाइपिंग बनाते हुए। ये देखिए इस तरह से बीच में एक छोटा कट लगा लेंगे ताकि पट्टी आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। अब देखिए पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना है और पाइपिंग बनाते जाना है। पाइपिंग के कॉर्नर कॉर्नर पे सिलाई लगाएंगे और अच्छे से फिनिशिंग के साथ पाइपिंग को अंदर की तरफ फोल्ड करते जाएंगे इस तरह से। ये देखिए मैंने यहाँ पर पाइपिंग को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा ली है। तो ये पैटर्न तैयार करने के बाद हमें इसके नीचे लगाने के लिए जो पैटर्न हमने कट किया था इसे कटिंग करना है। इसके लिए मैंने अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा लिया हुआ है। यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर देखिए हमें पैटर्न को बड़ा करके कट कर लेना है इस तरह से। बाहर की तरफ से एक इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है और इसे अटैच कर लेना है पेपर पेस्टिंग पे। पेस्टिंग को इसके ऊपर रखकर आपको सिलाई लगा लेनी है इस तरह से।
एक्स्ट्रा जो पेपर पेस्टिंग बाहर की तरफ आ रहा है इसे कट करके निकाल देना है और इस पैटर्न को पलट करके सीधा कर लेना है मेन फैब्रिक के साथ। तो यहाँ पर मैंने मेन कपड़ा लिया है और मेन कपड़े की प्लेट्स बनानी है। तो सेंटर से देखिए हमें सिलाई लगाते हुए प्लेट्स बनानी है इस तरह से। प्लेट्स को जमाते हुए दोनों तरफ सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, पहले हमने एक तरफ से प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगानी है और इसके बाद दूसरी तरफ से प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये पैटर्न तैयार कर लिया है और इसके बाद इस पैटर्न को हमें पलट करके सीधा कर लेना है। नीचे से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और इस पैटर्न को पलट के सीधा कर लेंगे। कॉर्नर की यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे। इसके बाद देखिए पैटर्न के दोनों तरफ भी सिलाई लगा देनी है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। नीचे की तरफ भी पाइपिंग बना लेनी है। पट्टी को नीचे की तरफ रख लेंगे इस तरह से। पट्टी अटैच करने के बाद इसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और एक सिलाई यहाँ पर कॉर्नर की लगा लेंगे। तो ये पैटर्न रेडी हो गया है। अब इसे हमें अटैच कर लेना है स्लीव्स के ऊपर। उससे पहले देखिए यहाँ पर जो सेंटर में हमने रफ स्टिच लगाई थी इसे निकाल देंगे। इस पैटर्न को बिल्कुल बीच में रखना है आपको इस तरह से और दोनों तरफ पिन के साथ पहले इसे अटैच कर लेंगे। दोनों तरफ मैंने पिन लगा ली है और इसके बाद हमने सिलाई लगानी है यहाँ पर। तो पाइपिंग के कॉर्नर से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए पैटर्न मैंने अटैच कर दिया है और जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स में गहराई देते हैं उसी तरह से हाफ इंच अंदर की तरफ लेते हुए आपको गहराई कट कर देनी है यहाँ पर। इसी के साथ मेरा ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।